क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे मधु, नेहा और टीना फर्म में पार्टनर है जो कि अपना प्रॉफिट और loss five ratio three ratio two में डिवाइड करते हैं। तो हमें उनके लिए new profitsharingratio calculate करना है। पहला, जब मधु रिटायर हो, सेकंड कंडीशन जब नेहा रिटायर हो और थर्ड कंडीशन जब टीना रिटायर हो। तो इसके लिए solution होगा। तो हमको यहाँ पे मधु, नेहा और टीना का रेशियो दिया हुआ था five ratio three ratio two. तो सबसे पहले कंडीशन में कहा गया है कि अगर मधु रिटायर हो तो जब मधु का रेशियो अपन हटा देंगे तो बचेगा नेहा और टीना का, तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा थ्री रेशियो टू। सेकंड में कहा है कि अगर नेहा रिटायर हो, यानी कि हमको नेहा का हटा देना है, तो बचेगा फाइव रेशियो टू, जो कि सेकंड का आंसर होगा। फिर टीना रिटायर हो रही है तो टीना का हटाना पड़ेगा अपन को, तो ये होगा फाइव रेशियो थ्री, यानी कि जो जाएगा उसका रेशियो हमको नहीं लिखना है और बाकी जो बच जाएँगे उसका रेशियो लिखना है। यही हमारा आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे के, एल और जेड पार्टनर्स हैं जो कि अपना profit four ratio three ratio two में डिवाइड करते हैं। एल रिटायर हो रहा है जो कि अपने टोटल पार्ट का वन नाइन्थ पार्ट के को सरेंडर कर रहा है और बाकी का पार्ट जो है वो जेड को दे रहा है, यानी कि अपने टोटल भाग में से एक बटा नौ भाग के को और बाकी भाग जेड को दे रहा है। तो हमको उनका न्यू profitsharingratio और गेनिंग रेशियो निकालना है के और जेड के लिए। तो इसका solution होगा। तो यहाँ पे एल अपना वन अपॉन नाइन पार्ट जो है वो आ, के को सरेंडर कर रहा है और जो एल का टोटल रेशियो था वो था थ्री अपॉन नाइन, क्योंकि हमको रेशियो दिया हुआ था four ratio three ratio two और एल का रेशियो थ्री था और फोर थ्री और टू को जोड़ने पे नीचे नाइन आएगा। तो टोटल रेशियो में से वो वन अपॉन नाइन पार्ट दे रहा है उसको, इसलिए हमने three upon nine into one upon nine किया है। तो थ्री वन ज़ा थ्री और नाइन नाइन ज़ा एटी वन हो जाएगा। इसको काटेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री के टेबल से एटी वन को काटेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। इसके बाद कहा गया है कि एल सरेंडर करेगा रिमेनिंग पार्ट, यानी कि के को देने के बाद जो भाग बच जाएगा उसको वो जेड को देगा। तो टोटल भाग एल का था तीन बटा नौ और उसमें से एक बटा सत्ताईस भाग तो वो के को दे दिया, तो बाकी जो बचेगा वो जेड को मिलेगा। इसलिए हम टोटल भाग में से जो उसने के को दे दिया उसे माइनस कर रहे हैं। नौ और सत्ताईस का गुणा करेंगे टू फोर्टी थ्री आएगा। अब ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री करेंगे तो एटी वन, बीच में माइनस का साइन था इसलिए माइनस का साइन, और नाइन इंटू वन करने पे नाइन, एटी वन में से नाइन माइनस करेंगे तो सेवेंटी टू आएगा और नीचे टू फोर्टी थ्री ही रहेगा। इसको हम काटेंगे तो ये नाइन के टेबल से जाएगा, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू और नाइन टू ज़ा एटीन, और फिर जो कैरी जाएगा उससे हम यहाँ पे करेंगे नाइन सेवन ज़ा थर्टी सिक्स। तो इस तरीके से हमारा रेशियो आ गया एट अपॉइंट ट्वेंटी सेवन। अब यही हमारा गेनिंग रेशियो होगा, क्योंकि जितना एल जिसको जिसको सेक्रीफाइस करेगा, जिससे एल को जितना रेशियो मिलेगा वही उनका गेनिंग रेशियो कहलाएगा। तो यहाँ पे के और जेड के लिए गेनिंग रेशियो हो जाएगा वन अपॉइंट ट्वेंटी सेवन और एट अपॉइंट ट्वेंटी सेवन, यानी कि अगर हम डिनोमिनेटर को ना लिखें तो रेशियो हो जाएगा वन रेशियो एट, ये हमारा आंसर होगा। इसके बाद न्यू रेशियो भी कैलकुलेट करने के लिए कहा गया था, तो न्यू रेशियो का फॉर्मूला होता है old ratio plus gaining ratio. तो ओल्ड रेशियो के का दिया हुआ था फोर अपॉन नाइन, इसमें हम प्लस करेंगे, गेन वो कर रहा था वन अपॉन ट्वेंटी सेवन, तो नाइन और ट्वेंटी सेवन का इंटू करने पे टू फोर्टी थ्री आएगा, ट्वेंटी सेवन इंटू फोर करने में वन जीरो एट आएगा, नाइन इंटू वन करने पे नाइन आएगा। एक सौ आठ में नौ जोड़ देंगे तो एक सौ सत्रह आएगा, एक सौ सत्रह बटा टू फोर्टी थ्री है, इसको अपन काटेंगे तो ये जाएगा नाइन के टेबल से नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। इस तरीके से सेम नाइन के टेबल से टू फोर्टी थ्री को भी काटेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा। इसके बाद जेड का न्यू रेशियो निकालेंगे तो जेड का भी ओल्ड रेशियो दिया हुआ था टू अपॉन नाइन क्वेश्चन में और उसको वो गेन कर रहा था एट अपॉन ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे भी हम यहाँ इंटू करेंगे टू नाइन और ट्वेंटी सेवन का तो टू फोर्टी थ्री आएगा और फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तिर्यक गुणा जिसमें ट्वेंटी सेवन इंटू टू करेंगे तो फिफ्टी फोर और नाइन इंटू एट करेंगे तो सेवेंटी टू आएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो वन ट्वेंटी सिक्स आएगा अपॉन में टू फोर्टी थ्री। डिवाइड करेंगे इसको हम तो आ जाएगा fourteen divide by twenty seven nine के टेबल से। इस तरीके से हमारा जो न्यू रेशियो था वो हो गया थ्री अपॉइंट ट्वेंटी सेवन और फोर्टीन थर्टीन अपॉइंट ट्वेंटी। इस तरीके से हमारा न्यू रेशियो हो गया थर्टीन अपॉइंट ट्वेंटी सेवन और फोर्टीन अपॉइंट ट्वेंटी सेवन, यानी कि अगर हम हर को ना लिखें तो ये बन जाएगा थर्टीन रेशियो फोर्टीन, जो कि हमारा आंसर होगा।